फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LEARNING NEED पर। और यहाँ पे आज संस्कृत की क्लास में हम बिल्कुल ही एक अलग सा ही टॉपिक जो है देखने वाले हैं। उस टॉपिक पे एक प्रैक्टिस सेट है, वो हम सॉल्व करने वाले हैं। वो टॉपिक बहुत ही बेसिक है, बहुत ही ज़्यादा बेसिक है, लेकिन संस्कृत में है, मतलब paryayvachi आज का हमारा टॉपिक होने वाला है। तो आप सब खुश हो जाइए क्योंकि आज आपके हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा आंसर सही हो, क्योंकि मेरे नज़र से ये बहुत बेसिक टॉपिक है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन बिना टाइम वेस्ट किए। लाइक शेयर सब्सक्राइब वगैरह कर दीजिएगा। स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है वो है ब्रह्मा का paryayvachi इनमें से क्या नहीं है? चतुराननः, विधि, विरंचिः या फिर निशापति। इनमें से क्या है जो ब्रह्मा का paryayvachi नहीं है? अच्छा प्रश्न है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे जो सही आंसर होगा। तो देखिए ब्रह्मा जी का paryayvachi चतुरानन होता है, विधि होता है, विरंची होता है, ठीक है, पितामह होता है। बचा क्या आपका ऑप्शन नंबर डी निशापति, ये नहीं होता, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही उत्तर है। गरलह किसका paryayvachi है? गजाननः का, करी का, कालकूटः का या उत्सर्गः का? गरलह। चलिए देख लेंगे यहाँ पे जो सही उत्तर होता है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी, कालकूटः का ये जो है paryayvachi है। गरल बेसिकली हम लोग हिंदी में भी पढ़ते हैं तो किसे कहते हैं? विष को कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे। अंकः ये किसका अर्थ है? नाटकम, क्रोड़ः, उपवनम, नेत्रम। टॉपिक बेसिक है, बस वही है कि थोड़ा सा संस्कृत में है। अंकः, तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी क्रोडः। सो बेसिकली इसका अर्थ होता है गोद, है ना, गोद जिसे कहते हैं। उत्सर्ग भी इसी का, जो हमारे पिछले प्रश्न में आया था, इसी का paryayvachi होता है। अगला प्रश्न है पिक बंधु किस शब्द का paryayvachi है? आम्रह का, अंबरम का, नयनम का या निशाकरः का? पिक बंधु ये काफ़ी आसान है क्योंकि बहुत प्रसिद्ध है, तो बिल्कुल आम का ही ये जो है paryayvachi होता है, तो सही उत्तर हो जाएगा आपका आम्रह का। रिपीटेड है। अंबरम का paryayvachi sabd इनमें से कौन सा है? श्रवणः, इंदुः, गजाननः, अंतरिक्षम। अंबरम का paryayvachi sabd, तो अंबर, अंतरिक्ष, आकाश, आसमान, है ना, वही एक ही चीज़ हो गई। आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। वैसे अंबरम वस्त्र को भी कहते हैं, पर वो ऑप्शन में यहाँ पे नहीं है। अक्षी का paryayvachi sabd इनमें से कौन सा है? दृगः, कुंतलः, द्विरदः या आचार्यः। अक्षी का paryayvachi sabd, तो अक्षी मतलब होता क्या है? होता है आँख, है ना। तो जितने ऑप्शन यहाँ पे हैं उनमें से दृगः जो है ये अक्षी का पर्यायवाची है। नेत्रम, नयनम, लोचनम, दृगः, अक्षी, सबका अर्थ होता है आँख। इनमें से अमृतम का पर्यायवाची शब्द नहीं है। निगेटिव है प्रश्न। सुधा, पीयूषम, सोमम, पावकः। बिल्कुल सभी का सही होगा निश्चित रूप से। ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। पावक मतलब होता है आग, अग्नि, तो ये जो है इसका पर्यायवाची नहीं है। पर्यायवाची शब्दों को इस नाम से भी जाना जाता है। समानार्थक, शुद्ध शब्द, विलोम, कठिन शब्द। एक परिभाषा के तौर पे ये प्रश्न है, समानार्थक इसका सही आंसर होता है। जिसका अर्थ एक समान हो वे क्या कहलाते हैं? तत्सम, विलोम, paryayvachi, तद्भव। हमारा टॉपिक ही आज का paryayvachi है, तो उत्तर भी आपका ऑप्शन नंबर सी ही होगा, paryayvachi या समानार्थक भी कहलाते हैं। वायु का paryayvachi इनमें से कौन सा नहीं है? अनिलः, समीरः, पवनः, अनलः। इनमें से कौन है जो paryayvachi नहीं है वायु का? चलिए देख लेंगे। इसमें जो सही उत्तर आपका हो जाता है वो हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, अनलः जो है वो वायु का paryayvachi नहीं है। ठीक है, ये है आग यानी अग्नि का paryayvachi. शरीरम का paryayvachi है इनमें से कौन सा? वपुः, केसरीः, सरसी, व्यालः। शरीरम का paryayvachi इनमें से कौन सा है? उत्तर सही होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर ए वपुः। अगला प्रश्न, इनमें से लक्ष्मी का paryayvachi नहीं है क्या? श्री, रमा, यामिनी, कमला। क्या लक्ष्मी का paryayvachi नहीं है? तो सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी, यामिनी जो है ये लक्ष्मी का paryayvachi नहीं है। यामिनी जो है वो रात्रि यानी रात का paryayvachi है। स्वानः का paryayvachi छांटिए। सारमेयः, पिकः, करी, समीरः। श्वानः। तो उत्तर सही यहाँ पे जो हो जाता है वो हो जाता है सारमेयः। स्वान मतलब होता है कुत्ता, ठीक है, कुकुरह भी होता अगर ऑप्शन में तो वो भी सही उत्तर होता है यहाँ पे। अगला प्रश्न देखेंगे इसी के साथ। छोटा सा ही आज का सेट है क्योंकि टॉपिक ही हमारा बहुत ही बेसिक सा है और छोटा सा है लेकिन अच्छा है क्योंकि थोड़ा सा जल्दी मिलता नहीं है इन सब टॉपिक पे। शचीपति किसका paryayvachi है? शचीपति इंद्र का paryayvachi है, इंद्राणी का है, ब्रह्मा का है या विधि का है?
तो ये जो है ये इंद्र का पर्यायवाची हो, और इंद्र के पर्यायवाची इतने सारे हैं, मतलब इंद्र तो है ही एक, ठीक है, एक आप यहाँ पे देख रहे हैं शचीपति, इसके अलावा दिवसपति ही बोलते हैं, सुरपति ही बोलते हैं, मेघवाहन बोलते हैं, ठीक है। उसके अलावा और कुछ नाम जैसे आपके आ जाते हैं, शक्रह बोलते हैं, हरि भी बोलते हैं, मात्रा लगेगी मतलब विसर्ग लगेगा, बला राति ही बोलते हैं, इनका और भी पर्यायवाची जैसे वृषा इनका एक पर्यायवाची है, सुनासीरह एक इनका पर्यायवाची है, वासवह है, ठीक है, वास्तोपस वास्तोस्पति एक बहुत प्रसिद्ध है इनका पर्यायवाची। तो इनके बहुत सारे पर्यायवाची हैं, ठीक है। तो आप कोशिश करिए कि मैक्सिमम आपको याद रहे। इनमें से सरोवर का पर्यायवाची छांटिए, भास्करः, कासारः, सागरः, रत्नाकरः। सरोवर, तो देखिए सरोवर या जिसको हम ताला तालाब कहते हैं, तालाब गांव वगैरह में होता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर इस प्रश्न के लिए होता है कासारः। इसके अलावा इसे तडागह, सरसी, सरह भी बोलते हैं। इनमें से सर्प का पर्यायवाची है क्या? व्यालः, भारती, चमरः, कालः। सर्प का पर्यायवाची सांप का है ना, तो यहाँ पे व्यालह बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है, सर्प का पर्यायवाची व्यालह, ठीक है। बाकी भुजंग एक बहुत प्रसिद्ध है, विषधर कहते हैं, नागह कहते ही हैं, ये तो सबको पता है। इनमें से समुद्र का पर्यायवाची नहीं है, जलधि, रत्नाकरः, सागरः, वारी। इनमें से जो समुद्र का पर्यायवाची ना हो वो बताना है, मतलब निगेटिव है प्रश्न आपका। फटाफट से देख लीजिए। चलिए देख लेंगे यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाता है इस प्रश्न के लिए वो हो जाता है वारी जो है ये नहीं है समुद्र का पर्यायवाची। अगला प्रश्न, इनमें से पाणी का पर्यायवाची है क्या? करह, भूसरह, जननी, पादम। पाणी मेरे ख्याल से अभी कुछ दिन पहले ही चक्रपाणि वर्ड बहुत ज़्यादा आया हुआ था, ठीक है, समास वाले जो हमारा सेट था उसमें दो तीन बार रिपीटेड हुआ था, तो पता है सबको पाणी का मतलब क्या होता है, हाथ होता है, और हाथ को हम और क्या बोलते हैं, करह भी बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए वाला जो है आपका सही हो जाता है। इनमें से माता का पर्यायवाची है क्या? मानवः, मधुपः, धात्री, विप्रः। माता का पर्यायवाची जो है माता, माँ, तो जननी कहते हैं माता को, अम्बा भी कहते हैं माता को, और धात्री भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी वाला जो यहाँ पे वो सही हो जाता है इस प्रश्न के लिए। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको आज का जो सेट है वो पसंद आया होगा। देखिए अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए। कल एक कमेंट भी आया था कि आपके लाइक बहुत कम क्यों आते हैं, जबकि आने नहीं चाहिए एक्चुअली, कम से कम जितने लोग देख रहे हैं फिफ्टी परसेंट तो लाइक्स मिलने ही चाहिए, तो प्लीज़ कर दिया करिए। एंड कमेंट ज़रूर किया करिए। रिप्लाइज हर्ट्स थोड़ा इस समय लेट मिल रहा है क्योंकि सब रीजंस आप लोगों को जो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं उन्हें पता है, बट जो भी है मिलते तो है ना, मैं टाइम आपके लिए निकालती ही निकालती हूँ सोने से पहले, तो प्लीज़ मोटिवेट किया करिए कमेंट वगैरह करके, और सब्सक्राइब करेंगे अगर आपने अभी तक नहीं किया करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए वो छोटी सी हेल्प हो जाएगी आपकी तरफ से। So yes, thanks for watching. और हाँ, शाम को पाँच बजे एक क्लास हमारी जो है चल रही है, हिंदी की रहेगी, उसको अटेंड करना ना भूलिए, क्योंकि नोटिफिकेशन के बहुत कमेंट आ रहे हैं कि नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है, बिल्कुल भी नहीं जा रहा है, कुछ लोगों को छोड़कर कभी रैंडमली चला जाता है, तो प्लीज़ आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा। पाँच बजे हमारी हिंदी की क्लास रहेगी। So thanks for watching, keep studying and bye bye.